अध्या अस्माकम कारिशालायां ए अस्माकम बोध्धारासंती अस्माकम मार्गदर्श्रकाहसंती इते संती स्रीमन्ताह स्वा मिनाहा صिदानंध महा भागधाहा स्वा मिनाम बयमकारिशालायां प्रनाह कुन्नेना स्वागतम अविनननदण अस्माकम बिश्विद्यालयख्स्रकाहसंती स्वामिनाम किंचित संचिप्त परचयं बयं अशमिन अवसरी अवगत्छा महा श्वामिनाह दिगता चतुस्तिरिंशत वर्षिप्या वेदान्त गीता उपनिशराम विक्षत रूपेना संपून विश्वे नकेवलं भारते संपून विश्वे वेदान्त अस्य प्रसारं कुर्वंता संती स्वामिभी इलेक्ट्रोनिक इंजीनियर विशय अध्येनम विहीतमस्ती स्वामिन हा चिन्मया नंदस्य भरिष्ट शिष्यरूपेना कारियम अपि क्रतवंता हा परिष्ट शिष्यरूपेना वर्तनते स्वामिनाम शिष्या हा नकेवलं भारती हा अपि तुबैदेशिक अपि वरतनते स्वामी भी ही असमिन अवसरे हिमाचला प्रदेशे स्वानलस्थ स्वामी नहां अस्विय व्याख्यानई ही संपूर मानव जीवनम परिवर्ताईतों इहंते स्वामी नाम नकेवलं वेदांते एव गति हिवर्तते अन्य इतरक्षेत्रे स्वापी महती गती अस्थि ते असमीन अवसरे अस्माकम कारिशालायाम, समुपस्थितह परतंते, तदर्थम पुनह पुनहा, बयम श्वामिनाम, स्वागतम, अविनन्दनम, बंदनम पुर्महा, निवेधयामाचा, भवनतह अस्मान, असमीन अवसरे, उद्भोध्या, आपलावे अंतुई थी, उज्य स्वामिना मुझे बहुत कुशी होती है और मैं इस आयोजन में जो जुटे हैं सब को हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और सारी कारिशाला में सब को इससे बहुत लाब हो उनको सब द्रश्टी से सब और से इससे अच्छा फल मिले इस प्रकार आशा करते हुए यह आज के विशई पर कुछ मैं बोलना चाहूंगा जैसे आप जानते हैं आज का विशई है उपनिशदों में प्रबंद शास्त्र और नेत्रत्त। उपनिशद अमारे देश के बहुत ही पुरातन संपत्ति हैं वेदों का भाग है अर उपनिशद इसी ना किसी वेद का एक भाग ही है चार वेदों में बहुत सारी उपनिशदें पाई जाती हैं और उन सब में मानव जीवन के लिए बहुत अच्छा मार्गदर्शन प्रेरना स्पूर्ती मिलती हैं इस बार ये कारिशाल विशेश करके शिक्षा के परिप्रेक्ष में नेत्रत्व और प्रबंद लेकर यहां चल रही है और मैं इस संदर्ग में ये कहना चाहूँगा कि मैं कुछ चार-पान साल से शिक्षा और पूपनिशदों के संबंद में कुछ अध्येन करते आया हूँ और उसमें मुक्य रूप से प्रेरनास, पूर्तिया और मार्गदर्शन मुझे मिले अब दिवंगत श्री केपी पंडे जी के द्वारा उन्होंने मेरी और बहुत प्यार दिखाया और मुझको लेकर अई बार वे उपनिशद और शिक्षा ये लेकर बहुत चिंतन मंतन साथ किये और भी कुछ अच्छे विद्वान लोगों को भी उस प्रोजेक्ट में जोड़ दिये और वेदान्त, शिक्षा और संबंदित विश्यों पे उनके साथ मैं बहुत सारे बार दिल्ली में, वारा नसी में हिमाचल प्रदेश के सोलं में भी एक बार पदा रहे थे एक और प्रोफेसर के साथ, वहां भी हमने गंटो भर बैठके और एक बार हर्याना में एक महिला विश्योई त्याले में भी तीन दिन बैठके बहुत चर्चा की, आज मैं विशेश करके आज के विशय पर जो बोल उने जा रहा हूं, वो शायद प्रोफेसर के भी पांडे जी के साथ मैंने जो चर्चा की थी, उसका शत में एक वन परसेंट सामगरी होगा, यूंकि उतने सारे हमने चर्चा की, मैं उनको इस समय अपने दिल से श्रद्धानजली देता हूं, और मैं उनके प्रति, उनकी औ बहुत कृतकी हों, उनसे मैंने बहुत सीका, बहुत प्यार भी पाया था, आप सब उनको जानते हैं, आपके विश्विद्ध्याले में भी हो, कई बार उपस दितने, और मेरे को भी एक बार फेस टू फेस, आफ लाइन, आपके विश्विद्ध्याले में एक व्याक्यान म का स्रोत है जिससे सदियों से या हजारों सालों से हमारे देश में विद्वानों को प्रेरना मिली है और विद्वानों के द्वारा अन्यों को भी स्पूर्ती मिली है। उपनिशदों के द्वारा ही बहुत सारे दूसरे ग्रंत प्रेजित हुए उसलिए ये कहा जाता है कि उपनिशद हमारे सारे फिलसोफिकल दार्षनिक व्यवस्ताओं का दार्षनिक शास्त्रों का वो गुनियाद है वो एक आधार शिला है तो उसी लिए हम जैसे ही ये शुरुवात करते हैं ये हम मन में रखते हुए आगे बढ़ेंगे कि हम जिसको ले रहे हैं अब वो एक बहुत ही इनकामपेरेबल उसकी तुलना नहीं है बहुत ही महत्तर एक ज्यान का मूल है उसमें बहुत हम पा सकते हैं पहले दिखता है कि उपनिशत क्या है वो तो कुछ सब लोग समझ समझ भी नहीं सकते हैं वो बहुत ही कटिन है इत्यादी भावना होती है लेकिन आप कुछ मार्गदर्शन के साथ उसमें प्रवेश करें और उसमें अध्येन करते आगे गए तो आपको पता चलेगा कि उस में सब कुछ मिलता है सब शास्त्रों के बीज उपनिशतों में हैं इस प्रकार हम कह सकते हैं तो इस कारिशाला में हम विचार करने जा रहे हैं मैनेजमेंट और लीडर्शिप इन उपनिशत पहले ही कहा कि यह बहुत अच्छा विशय है और उपनिशतों से हम कुछ मार्गदर्शन अब देखने जा रहे हैं उपनिशतों का महत्तु ऐसा है यदि और दो बाते कही जाए कि विदेशों से कुछ दो सव तीन सव साल पहले यह जर्मनी में एक प्रफेसर थे आर्थर शोपनहौर उन्होंने कहा था कि सारी दुन्या में ऐसी कोई भी उतना लाबधा एक अध्ये नहीं है जैसे उपनिशत का हो और उपनिशत मेरी जिन्दगी की सांत्वना रही है और मेरे मरने के बाद भी वही मेरी सांत्वना होगी उपनिशत्स आव बीन दी सोलेस अफ मै लाइफ दे विल बी दी सोलेस अफ मै डेथ यह प्रफेसर शोपन हो रखे बहुत सारे शिश्यगर्ण बाद में भारतिया दर्शनों को बहुत गहराय में बहुत विस्तार से अध्यान किया और उनके अध्यान को भी यूरोप और अमेरिका ले गए तो उसके बाद हमारे ही स्वामी विवेकान जिन ये कहा था यद्यपी उन्होंने बहुत सारे शास्त्रों पर व्याक्यान दिया लेकिन बीच-बीच में ये कहा करते थे गो बैक टू योर उपनिशत्स उपनिशत्स में फिर देने वाली हैं वो बहुत ही उज्वल दर्शन है और उनको लेकर दूसरे सब चोड़ दो ऐसे भी उन्होंने एक बार कहा था तो शोपन होर की बात मैंने कही और उसके बाद विवेकान जी ने जो कहा था उसको भी हमने जिकर खिया तो अब विश्रिशय में सीधा प्रवे तरह में यह जो वेदांत शास्त्र है जिसको सामानिता हम मुक्ष शास्त्र करते हैं उसका क्या संबंद होगा उसका यह शिक्षा विशय पर क्या परिणाम होगा तो इस पर हमें यह कहना होगा कि जीवन के हर विभाग में एक करता होता है हम सब करता है जो पढ़ते हैं वो भी करता है और जो पढ़ाते हैं और शिक्षा के परिप्रेक्ष में जो जो गूमिका जो जो योगदान सब लोग करते हैं या रखते हैं वो सब ऐसे हैं कि there is a doer, there is a performer, there is a करता और यदि वो करता या करत्री अच्छी तर अप्रेरित हो, उनके ग्यान अच्छा हो, उनका मन निर्मल हो, तो बहुत फरक पड़ेगा, उनके मूल अच्छे हो, तो बहुत फरक पड़ेगा, जो जो कुछ वो करते हैं, वो सब अच्छे निकलेंगे, उसी लिए चांदोगी उपनिशद में यह जो मंत्र में यहां पेश कर रहा हूं, कहा है, यदेव विद्यया करोती, श्रद्धया, उपनिशदा, तदेव वीर्यतरम, वीर्यतरम भवती, पहले अध्याय में, पहले खंड में ही यह कहा है, कि हम किसी विभाग में काम करते हो, कुछ भी हो, यदि हम विद्या से, मतलब उसके प्रति, उसके बारे में अच्छी जानकारी रखर यदि करें, श्रद्धया, यदि हम उस काम में, और अपने में, और देश के प्रति श्रद्धा रखते हैं, तो बहुत ही अच्छा होगा, और तर्डली, तीसरे तवर पर उपनिशदा, यहां उपनिशद शब्द का अर्त है, श्री शंकराचारी उस पर अर्त देते हैं, योग, योग मतलब जोड़ना, यदि हम हैं और कुछ करने जा रहे है अपने काम में हम अच्छी तरह अपने मन बुद्धी को लगा कर करें, तो वीर्यवत तरम, वीर्यवत का अर्त है पावर्फुल, जिसमें वीर्य हो, जिसमें बल हो, जिसमें ताकत हो, और वीर्यवत तरम, वो उसमें बहुत ही ताकत आ जाएगा, तो ऐसी पंक्तिया, ऐसे मंत्र सारे उपनिशदों में हैं ये नहीं समझना कि उपनिशद सिरफ आत्मा ब्रह्म्हा स्वर्ग नरक या कुछ मोक्ष के बारे में कहते हैं इसी बात नहीं है यद्यभी अद्वाइत दर्शन के अनुसार ब्रह्म्हा और आत्म का एक था वो केंद्र बिंदू है उपनिश में रखते हुए उसके आसपास में या उसके परीधी में एराउंड इट बहुत सारे अच्छे विशय उपनिशदों में दिये गए है कहानियों के द्वारा डायरेक्ट उपदेश के द्वारा या कुछ द्रिश्टांतों के द्वारा कुछ मेटाफर्स, रूपक, सिमिलीस, म अगयरा के द्वारा बहुत कुछ कहे गए हैं तो सारे विद्या के लिए शारे शिक्षा के लिए ऐसे एक प्रेज़ना को हम यहां देख सकते हैं चांदों की सामवेद के चांदों की उपनिशत में और उपनिशतों में जो कही गई हैं बातें उनमें बहुत सारे विशय हैं एक्जामपल के तवर पर हम एक ले तो मनुश्य की जीवन में यद्यपी हम तंत्रज्ञान के तव दोर पर बहुत आगे बड़े हैं फिरबी हमेशा केलिए एक सवाल रहा है और रहेगा भी बविश्य में जीवन का अर्थ क्या है और जीवन में हम वैसे किसके लिए खोज रहे हैं किसके लिए डून रहे हैं तो एक तो है, सब को चाहिए सुख, वेस्ट और इस्ट, आस्ट्रेलिया और जपान, सब जगह सुख का तलाज चल रहा है, लोग चाहते ही सुख, चांदों की उपनिशद में ही नारद मुनी की कहानी आती है, नारद रशी बहुत सारी विद्याओं को सीख कर फिर भी नाकुष्ट थे, असंतुष्ट थे, वे जाकर एक बहुत ही जवान, समझिये तरुम, एक सनत कुमार के पास जाकर करते हैं कि इतने सारे जानकर भी मैं सुखी नहीं हो, तो वहाँ एक अद्बुत चर्चा होती है, संबाद होता है, और सनत कुमार उस चांदों की उपनिशद के सात्वे अध्याय में, यंत में कहते हैं कि योवई भूमा तत सुकम, न अल्पे सुकमस्ती, जो अनंत है, जिसकी सीमा नहीं हो, उसको पाकर ही सकता है, तो ये पहले नजर से लगता है कि ये तो बहुत मुश्किल हो गया, जो अनंत, अनंत को पाये कैसे, वगेरा वगेरा, लेकिन शिक्षा में यदि इसका हलका सा भी जलक पहले से हो, तो हर चीज अपने सही जगह पर भैठ सकती है, ये जानना पड़ेगा हमको, कि सि सिरफ पैसे से, सिरफ स्तान मान से हमें सुक नहीं मिलने वाला है, ये सब जरूरी है अवश्य, लेकिन सब सुक साधनों के साथ साथ, हम अंदर से ये हमें जानना है कि मन जो हमेशे कुछ न कुछ पकड़ के रहता है, वो शान्त हो, जहां मन शान्त है, जहां मन अपनी सीमाओं को अपनी स्वयम्कृत सेल्फ क्रियेटेड बाउन्डरी इसको चोड़ सके तो हम अपने स्वरूप में ही आनंद का अनुबव कर सकते हैं वाकी सब ठीक है एक अज्ञान दशा में हमें अर्थ चाहिए काम चाहिए और आगे बढ़कर धर्म चाहिए लेकिन इ इन तीन पुरुशार्तों के द्वारा जो है अर्थ काम और धर्म शाश्वत शांती मिलती नहीं है इसका हलका सा समझ पहले से हो तो हर विद्यारती चात्र हर शिक्षक या शिक्षिका और शिक्षा के परिप्रेक्ष में जो लोग ज़कारी रत है सक्री है उन सब का का अंडर्स्टैंडिंग होता है और इस बीच में फिर से मैं कहुंगा कि उपनिशद में सिरफ इस प्रकार की भूमा भूमा ग्रम का एक और परियाई पद है अनंत वस्तु ऐसा नहीं कि उपनिशद सिरफ अनंत वस्तु के बात ही करते बढ़ती है जैसे यहां दूसरा एक पनिशदों का शांती मंत्र है स्तिरई ही अंगई ही तुष्ट वागुंसह तनूभी व्यशेम देवहितम यदायू यह बहुत प्रसिद्ध मंत्र है मुझे आश्चरिय नहीं होगा यदि आप में से 80 प्रतिशत लोग इस पूरे मंत्र को जानते होंगे बद्रम करने विश यहां पर कहा है कि नकेवल परमार्त ग्याम यदिया पर हमारा अंतिम लक्षि जरूर है हमें हर रोज अच्छे स्वास्ति रखना जरूरी है। सिरही अंगई ही, हमारे अंगांग अच्छे हो, और देवों को, देवताओं को, हम स्थुति करें, और देवों के द्वारा हमें जो आयू दी गई है, उसको पूरे स्वास्ते से, अच्छे मन से, निर्मल भावनाओं के साथ हम जियें, विसे मदेव इतम यदायू हूँ, तो आजकल जो बात चलती है holistic education जहां समक्र शिक्षा कते हैं holistic न केवल शारेरिक दृष्टी से, भावनात्मक मन की दृष्टी से, विचारात्मक बुद्धी की दृष्टी से, सब angles of view, सब दृष्टी कोनों से शिक्षा हमें एक बहुत अच्ची प्रजा बनाए ये holistic education है, मुझे कहने में दुख होता है कि अक्सर हम ये देखते हैं कि विश्व के बहुत मश्बूर, मश्बूर विश्व इद्यालयों से, वो Cambridge हो, या Oxford हो, Harvard हो, या Stanford हो, बड़े-बड़े मश्बूर विश्व इद्यालयों से, ऐसे कुछ लोग निकलते हैं, जो उतने सारे अच्चा ज्यान पाकर भी बाद में, या तो कुछ अपरादी कृत्यों में लग जाते हैं, criminal acts, या तो ऐसी चीजे करते हैं, जो सिरफ profit oriented, एक संस्ता को इतना profit मिल जाए, और उस profit के लिए, उस मुनाफे के लिए, बहुत सारे देश, developing countries, तड़ पे, बहुत सारे developing countries, और भी गरीब हो जाए, उसमें उनके सारे संपन मूल, एक दो developed country के पास चले जाएं, उसमें उनके कोई परिशानी नहीं है, उनकी बुद्धी मत्ता, उनकी जो बड़े-बड़े university में जो उनने पाया, वो सब ग्यान extremely selfish रहता है, इतने स्वार्ती रहता है, यदि शिक्षा से स्वार्त हद में रही रहता, स्वार्त doesn't come under check, वो केसी सिक्षा होगी, वो शिक्षा खतरनाक है, वो शिक्षा दुनिया के लिए बहुत हानिकारक है, ये हम ऐसे ही वो नहीं बोल रहे हैं, इसका परिणाम हम देखते आये हैं, कि ग्यान से अनर्थ भी हो स सकता है, तो ज्ञान से यदि विद्या से शिक्षा से अच्चा होना चाहिए, सारे विश्व शांती से और सम्रद्धी से भरी हो वैसे चाहिए, तो उपनिशदों में जो कहा गया है, उस प्रकार का अच्चे मूल्य सब के नसनस में आने की जरूरत है, तो उस दृष्टी से हमें ये शांती मंत्र, आप सब जानते हैं, बहुत सारे शांती मंत्र हैं, सहनावो तू, सहनाव गुनक तू, या दूसरे में आप्यायन तुमामांगानी वगेरा, उन सब में ऐसी एक दृष्टी मिलती हैं, जिससे हम बहुत अच्चे इंसान बनते ह ऐसे इंसान जो किसी का हानी, किसी को हिम्सा नहीं चाहता है, तो अच्चे इंसान बनना एक बुनियाद है, that is the foundation, towards that उपनिशदिक विष्दम is very helpful. Now, उपनिशदों में ये कहा गया है, सत्यम वद धर्म अंचरा, ये भी मैं पूछन चाहूंगा, आपको कुछ लोगों को लगता होगा, ये तो बहुत प्राइमरी स्कूल का मामला हो गया, सच बोलो, जूट त्यागो, और धर्म के मार्ग में रहो, ये तो बहुत, ये सब चानते हैं, चानते होंगे, लेकिन कितने लोग इसको गंभीरता पूरवक स्विकारते हैं और अपने जिन्दगी में उतारते हैं, तो उपनिशद में न केवल ऐसे इंस्ट्रक्शन दिये गए हैं, लेकिन कुछ ऐसे डिसकुशन के द्वारा, डायलोग के द्वारा, गुर आजाते हैं, तो सत्य बोलना और धर्म का पालन करना, और एक और कटोपनिशद का वाक्य है, जो स्वामी विवेकानन्द को बहुत ही प्यारा रहा, और वो मूलतहा, उत्तिष्टता, जाग्रता, प्राप्यवरान, निबोधता, उठो और जागो, और अच्छे गुरुओं का पास जाकर कुच उची चीजे जानो, निबोधता, स्वामी वेकानन जी निवेकानने उच्को तोड़ा, बदलकर, आराइस, अवेक, और नाट तिल गोल इस रीच, है से उच्छे कर दी आता, और देंगा, जो एक ए नच्छे कर दियाता, और जो तो और जो भी कर दीए This is one more side of Upanishads. Every leader, every manager, every executive, every teacher and every student should take these sentences to one's heart. This is what I must do. नहीं तो मैं भी बर्बाद हो जाँगा और मेरे द्वारा दूसरों को भी दर्द ही पहुचेगा. यह समझने की जरुवत है. यद्यपी कुछ चतुराई से, कुछ कपट से, कुछ कुछ कुटिलता से हम तोड़े समय के लिए आगे जा सकते हैं. और दूसरों से आगे बढ़कर अपने बारे में हम बहुत होश्यार हैं, हम सफल हुए वगेरा सोच सकते हैं, लेकिन वो बहुत लंबा नहीं चलेगा. जहां सत्य है, जहां अच्छा ज्ञान है, वहां सच ही गंबे समय के लिए सारे जिंदगी बर और हमारे शास्त्रों के अनुसार, उसके बार भी, इवन आफ्टर डेप्थ, धर्मो मित्रम मृतस्यचा, ऐसे एक पंक्ति है, मरने के बाद भी यदि हमारे साथ कुछ चलने वाला है, कोई इमित्र चलने वाला है, वो धर्म है, धर्मो मित्रम मृतस्यचा ऐसे कहा गया है. और अब हम देखते हैं, हमारे एजुकेशन मैनेजमेंट में, एजुकेशन लीडर्शिप में, बहुत शताब्दियों के लिए, बहुत, what you call, सदियों के लिए, for many centuries, we had that गुरुकुल संस्कृति, and Lord Macaulay of the British, he actually wrote in one of his letters, वो पत्र अभी भी मव्जूद है, मुजियम में या कही रखे है लोगों ने, Lord Macaulay wrote to the British Parliament, इस भारत में ऐसा एक पद्दती है, उससे उनकी संस्कृति, उनके मूल्य बहुत जबर्दस्त है, उनके शिक्षा पद्दती को बिगाडना जरूरी है, जब तक उनकी गुरुकुल संस्कृती को, उनकी शिक्षापद्धती को हम नहीं बिगाडते, तब तक वो हमारे गुलाम नहीं बनेंगे। जो एक माहूल था, atmosphere of holistic education, not just reading books, not just memorizing, or not just showing some skills. कुछ कुशलता दिकाए एक्जाम में, वो theory practical दोनों भी हो क्यो नहीं, लेकिन वहाँ कुछ दिका दिये, और अच्छा मार्क्स, अच्छा ग्रेड्स आ गया, अपने पूरे जीवन में वो क्या है, 24 अवर में उस चात्र का व्यक्तित्व क्या है, शील क्या है, भगवान जाने, आज के system में, that is a main problem, whereas गुरुकल की संस्कृती में एक परिवार की तरह सब राते थे, और 24 अवर्स सब को मालुम था, कि काउन किस तरह है, और कुछ प्यार, कुछ अंडर्स्टैंडिंग, कोई किसी विशय में कमजोर हो, कोई बात नहीं, कोई कुछ जूसरे विशय में ठीक है, वहाँ वो उपर आए, वहाँ वो इंप्रू हो जाए, तो, whole of life and study of some particular subjects were going together. Today there is a division between rest of life or the education program. Therefore, friends, हम देखते हैं कि दुनिया भर में कोई डिग्रीज की कमी आज नहीं है, सब लोगों के बड़े-बड़े डिग्री आसे हैं, everybody is supposed to graduate, so many are PhDs, so many have committed enviable degrees from famous universities, England हो, Australia हो, France हो, University हो, या भारत के अंदर ही, बड़े-बड़े विश्विद्यालेयों से डिग्री मिल जाते हैं, लेकिन क्या हम ये कर सकते हैं कि आज के ज़्यादा शिक्षित लोग बहतर इनसान है, और वो बहतर इन प्रकार से अपने समाज को, अपने देश को सेवा देते हैं, ये को कह नहीं सकते हैं, तो तैत्रिय उपनिशत में कहा है कि गुरु और शिश्य जैसे कुछ शब्दों में दो भाग होता है, पूरुरुप और उत्तरुप, ओ दोनों मिलकर एक शब्द बनता है, जैसे संदी शब्द है, सम उपसर्ग है, धा-धातु है, तो ये उपसर्ग और धातु मिलकर फिर प्रत्याई वगेरा लगकर संदी शब्द हुआ, उस प्रकार शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है, महा मंत्र है आचार्यक पूर्वरूपम अंते वास्युत्तर रूपम विद्यासंधिही प्रवचनगम संधानम तो एक रूपक को लेकर इस विद्या या शिक्षा के प्रक्रिया को बहुत अची तरह बताया कि शिक्षक एक और और स्टूडेंट दूसरी और और वो मिलते हैं विद्यासंधिही ज्ञान को पाने में शिश्य की और से और ज्ञान को देने में शिक्षक की और से एक प्रक्रिया होती है और वो प्रवचन वो क्लास वो एक बाइंडिंग फोर्स उनको साथ लेयाने का बल या शक्ति वही होती है तो तरह तरह से वहां का महोल वहां का वतावरण हैसा था की चरित्र निर्मान होता था और साथ साथ अलग अलग कुशलत आएं वोई बड़ई बने कोई वाईद्य बने डौक्तर बने और और कोई बाषा तब नी बने कोई पंडित बने कोई कुछ दूसरे कर्म करने वाले बने वोसाब लीवलिवुड that is for earning a livelihood that is for contributing to the society and that कुशलता expertise was going hand in hand with the inner enrichment of the personality व्यक्तित्व अच्छा हो आप शायद पूचेंगे क्या इसका ये मतलब है कि उन दिनों में चोर नहीं थे, अपरादी नहीं थे, उन दिनों में all kinds of criminals, murderers were not there, we don't say that, at any time, anywhere, certain percentage of wrongdoers, जो बुरे खाम करते हैं, वो अवश्य होते हैं, लेकिन हम विश्वास से कह सकते हैं कि उन दिनों में एक बहुती दूसरे डंग से, आज के शिक्षा पद्दती के अनुसार नहीं, दूसरे डंग से, ऐसा समाचता, there were more unwritten rules, unwritten laws, किताबों में लिखने के जरूरत उतनी नहीं थी, क्योंकि बहुत सारे मूल्य सब के दिमाग में, सब के दिल में बहिट गए थे, तो विश्वास से हम यह जरूर कह सकते ही, कि हमार भारत देश जहां उपनिष्द वेर शड़िए, उपनिष्द वेर तॉपनिष्द वेर तॉपनिष्द फ्लॉरिष्द वेरियस सिध्धांतास, this land gave birth, this land nurtured Devaita Siddhãन, Visś bushesta Devaita Siddhãन, Devaita Siddhãन, it nourishind so many other Darshans, Nyaya vaisheeshika, Sankhya yoga, Puromi Mansa, and even बौद्दा जाइन दर्शनस, all of them flourished here, till foreign cultures came in and things started getting confused, getting mixed up. and we are now taking a look at how things might have been in the good old days. The whole country had great understanding of what is right, what is wrong and so on and today I should say this and move on, today actually the whole world is returning, returning to some truths of ancient Indian culture. not just in yoga or ayurved but even in insights of rishis into education, into management, their holistic outlooks are being received and respected in modern times. I hope, मेरी आशा है कि बहुत तेज ही ये भारत के जो योगदान थे उन दिनों में, वो बहुत ही स्वीकार होंगे विश्व में, और ये मैं भारत ही होकर नहीं कह रहा हूँ, ये मैं इस विश्वा से कह रहा हूँ कि वो सारे विश्व के लिए अच्छे जरूर होंगे. तो उपनिशद करते क्या है? उपनिशदों में तरक बद्ध विचार हैं, बुद्धी को प्रेरणा देने वाली बाते हैं. पटो पनिशद में एक मंत्र है, मैं तोड़ा चुन-चुन कर कभी-कभी जहां थीन या चार मंत्रों में बात कही लई है, मैं एक ही मंत्र लिया हूँ इदर. इं्रिये ब्यप्यप्राहि अर्थाः अर्थे व्याष्चपरम्मनाह, मनसस्तु पराव गुद्धिहि बुद्धे रातमा महान पराःःःव्य कर रहें, हियस संदों मैं इस्लिए लिए रहा हूँ कि उपनिशब इस नाटे मीं आहिना हुदी। body of just do this, do this, do this, don't do that, don't do that, don't do that, सिरफ विदिन इशेद आत्मक मामला नहीं है, it is not just a matter of praising something, श्लागना या प्रसंट साथ किसी चीज को आप तारीफ करे, वो सब जरूर है, लेकिन तत्र तत्र बहुत जगा उपनिश्दों में, ऐसे एक विचार हमें मिलता है, यहां जैसे कहा गया है, हम यहां है, और when we don't know enough, जब हम बहुत कम जानते हैं, उस समय हम सोचते हैं कि बस हम यह शरीर है, हमें भूक है, हमें प्यास है, और हमें और बहुत तरह की शारीरिक जरूरते हैं, और जिस तरह हम इन सब शारीरिक जरूरूतों को बहुत अच्छी तरह कुरा कर सके, बहुत बड़े अच्छे घर में रहें, बड़े अच्छे कार में चले, let's move in beautiful cars, have lot of good food and clothes, this is where we begin, what Upanishad says, ऑर अधर्त मतलब उनके विशे अच्छे उनके विशे उप्यक्स, ओ शिरफ शुरुआत हैं, इन दोनों के ऊपर है, अमना, यदि कोई हमें गुलाब जामून दे, लड़ू दे, लेकिन तोड़ा अपमान के साथ दे, लड़ू हात में लेकर हम को देते समय एक ऐसे चहरा बनाए, ले, चले जाओ यहां से, लड़ू लेकर चले जाओ, यदि कुछ अपमान के साथ, सन्मान के साथ नहीं, क्या हम वो लड़ू, वो जले भी, वो गुलाब जाम लेंगे, so we have feelings, we have emotions and our mind is the seat of emotions, our mind के भी सुपरियर है वनसस्तु परा उद्धि ही, हमारा समच, हमारा इसा एक सुबाशित है, जो जादा जानते नहीं, उनको सिर्फ पैसे चाहिए, लेकिन जो थोड़ा कुछ जानते हैं, उनको पैसे भी चाहिए, लेकिन सनमान भी चाहिए. और जो सबके उत्तम हैं, वो सन्मान चाहते हैं, ऐसे कम भी हो, उत्तमा हमानमिच्छन्ती, क्यों होता है? ये एक सत्य है, जो आज सिर्फ पैसे ही चाहता है, वो एक दिन जागेगा, वो एक दिन उठेगा, एक दिन वो समझ लेगा, कि भई, कैसे से मेरा सबकुछ नहीं बनत है, मुझे शांती नहीं है, सिर्फ पैसे से, इन ड्यू कोर्स आफ टाइम, ये अंडर्स्टाइट्स, गुद्धी, धर्फोर, वैल्यूस, वेन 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 लिवड़ा लाइफ ऑफ वर्चू, यदि हम ऐसे जीते हैं, जहां हम बहुत ही खम गलतिया करते हैं, जीरो गलतिया बहुत मुश्किल है, कुछ गलतिया हो जाती है, लेकिन जान बूज कर यदि हम गलति न करें, तो उससे जो अंदर ऐसास होता है, एक अंदर सेंस अफ, I have lived well, my life is going on well, I am okay, this feeling, I am okay, is more important than I have a big house, I have a beautiful car, I have a wonderful husband or wife, ये सब अपने जगा पर ठीक हैं, but that overall feeling, I am okay, I have lived a good life, a true life, a meaningful life, that is all possible, if बुद्धी is set right, उसे लिए उसी कटोपनिशत में एक रत रूपक दिया जाता है, शरीर एक रत है, और उस रत को चलाने वाला सारती बुद्धी है, गुद्धिम्तुसारतिम् विद्धी मनः प्रग्रहवा नरहा आत्मानम रतिनम विद्धी चरीरम रतमेवतू, बहुत प्रसिद्ध शलोक है, मंत्र है, उपनिशतों के बहुत सारे इस प्रकार के दृष्टान त्यारूपक, बहुत सदियों से, अमारे देश में पताने कितने कविताये लिकिगे, कितने नातक कुसके आदार पर बनाये, कितने कावये, कितने अन्य कृतियां लिकिगे गई, क्यूंकि, यह, they influenced the human life. But today there is lack of knowledge of Sanskrit, there is so many other influences and we miss out. मैं आज बात कर रहा हूं। मैं आज बोल रहा हूं एक ऐसे कारिशाला में जिसका आयोजन हुआ है राष्ट्रिय संस्क्रत विश्विध्यालय के तहत। और मैं आशा करता हूँ कि इन संस्कृत विश्विद्यालयों में यद्यपी चुनवती काफी कटिन है ततापी इन संस्कृत विश्विद्यालयों में ज्यादा ज्यादा लोगों को संस्कृत फिर से अपने हाथ में आ जाए लोग संस्कृत सीखें और संस्कृत के द्वारा मुल भाशा में ही ए बहुत बहुत ही अमूल्य शास्त्र संपत्ति को अपनाए अपना सके so this is one more example of character building for all managers for all what we call leaders now in education there is a there is a big issue should it have all freedom अजा दिजाए अजाइ तुदंस को आव सब्को या अनुशासन हो discipline now we know that both have their own place too much discipline rules, rules, rules you can't do that you can't do that but every one of you galate wait not be galate is Prakar both the Amoja so this is six okay got chapter with the RTA with the RTA knee I'm a short term era hanging I'm a short chinti trahengi they will always be afraid we will be caught doing something wrong oh so you cannot have an atmosphere of fear fear spoils the whole education system therefore we do need freedom but we need discipline to like they say Nadi Bhatti a donor of which came to banks of the river do kinare how strong hope that the achieve there are no kinare strongly oh he be Nadine bigger jati just as a river needs good to banks on both sides human life requires certain discipline in the 33 open issue the guru says at a certain point look at this whole universe they call sri srishti that I have a key which I see maan shakti hey jiske dr say how are sahi dangse bharti bisha means dr say as maad bisha vata ha pavati वीशा अदेति सूर्या हा एर एर दे इस्ट वी इस्ट थे सूर्या हा एर जे प्रामिनिस्टर हो या प्रसिद टूंप्व या बाइडन हो Manmohan Singh हो या प्रदान मुंत्री मोधी हो and anywhere, anybody the contribution of Mother Nature is immeasurable how is it everything is happening there is discipline, there is a cosmic law my guru, Swami Chinmayanandji this universe is not a chaos this universe is a cosmos chaos means all confusion chaos, chaotic they say cosmos means something well structured the more we grow inwardly जैसे ही हम अंदर से विकसित होते हैं जैसे ही हम जादा जादा विश्व में सत्य को परचान सकेंगे यहा नहाँ धर्म है रितम वसको वेदो नहाँ रितम कहा रितम वच्मी, सत्यम वच्मी रिता is cosmic order so on one hand the leaders, education leaders okay I must add here our rishis were at once education leaders they were the people running various guru kulas Harindrumata ran a guru kula where Satyakama Jabali went याद नवल क्या conducted ran a big guru kula he invited scholars they could be बहुत सारे conferences में जाते थे वे राजा जनक के सभा में जाकर दूसरे विद्वानों से मिलते थे हार उनोने गारगी हो या अपने घर में ही मेत्रे ही हो नारियों से भी बहुत ही अच्छी तरह संभाद, चर्चा करते थे तो ये सब education leaders है they were managers of education Vishwamitra और Gautama the famous rishis of course and behind those hundreds of famous rishis there were tens of thousands of less known rishis householders, married people with wives and children and the wives also took part in running the Gurukula the wives had Guru Patnis had a very very important place in the scheme of things चात्र गुरों को और गुरुपत्नियों को अदर करते थे उनकी सेवा करते थे or nobody was taking law into their hands students had their responsibilities and Gurus and Guru Patnis had their responsibilities विशास्माद वातप्पवते you may add विशास्माद गुरुः चरतिस्माद विशास्माद गुरुपत्नी चरतिस्माद विशास्माद शिष्याः चरति विशास्माद शिष्याः चरति विशास्माद शिष्याः चरति but at the same time it was not suppressive or repressive it was not that nobody should disobey me on the contrary like the second quote given here from prasna Upanishad shows Rishi Pippalada says to his six students when six learned disciples they could with one thing but when they are Rishi Pippalada kete hain ajaye aapka swagat lekin pehle ek saal is ashram ke anushasanne discipline se raho vasasambhatsaram nivasyata brahmacharyena shraddhaya there is a mantra and after that one year of living in discipline yadha kamam prasnan prachyata thus discipline and freedom went in a fine balance in the name of discipline there was no suppression in the name of freedom there was no licentiousness and then touching upon Upanishads I must quickly mention there were and there are such mantras in the Upanishads which are mind-goggling in the ishava say you have the ultimate truth is it moves it doesn't move it is inside and it is outside it is far and it is near the night and it is inside of the night and the other it is inside it is outside the other it is outside the street the other it is inside of the city which is in the state of the city of the कर वंदर बोलना, next minute they say बाहर, but today that is what they say about even things like electron, an electron is particle from one angle of you with a mass and it is a wave, energy from another angle of you without any mass, a particle is located, energy spread out, electron क्या particle है, energy है, वो particle भी है, energy भी है, बोलते हैं, उस प्रकारूपनिशदों में, एक और आत्मतत्त्त के बारे में, दूसरी और मैं कहना चाहूँगा कि ये सिर्फ आत्मा पर्मात्मा की बात नहीं है, even about truth, about justice, न्याय, about love, frame, frame क्या है, frame के बारे में, सच्चे प्यार के ब करे में कुछ कहना मुख्किल है, कहना बहुत मुख्किल है, sometimes it is expressed, sometimes it is not expressed, what is expressed may not be true love, and what is not expressed may have true love in it, so as applicable to truth, as applicable to pure, as applicable to justice, as applicable to order in life, जीवन में जो एक गवस्ता है, जो हम चाते हैं, उसके बारे में ये कहा जा सकता है, कि सच में कुछ कहा नहीं जा सकता है, जब वो कहा गया कि कुछ नहीं कहा जा सकता है, वही एक बड़ा statement है, उसमें बहुत गहराई है, तो अब दिखते हैं, एक या दो, last, आज के में बार बार ये कहा जाती है, कि we must strive for inclusive life, inclusive means किसी को बाहर नहीं रखे, सब का आधर करो, सब को लेकर साथ चलो, इसका आधार, महात्मा गांधी को, विनोबा भावे को मिला था, इशा वास्य में पहला मंत्र ही, इशा वास्य मिदम सर्वों, यत्किंच जगत्याम जगत् और एक में इश्वर को देखो, अरे वो काला हो या गोरा हो, वो इस्त्री हो या पुरुष हो, वो बाल हो या बड़ा हो, वो अपना रिष्टेदार हो, या किसी दूसरे कम्यूनिटी का हो, सब में इश्वर है, इश्वर से सब व्यापत है, तो ये, this becomes a formula for education managers to look at all students, teachers, other people, non-teaching staff, everybody, to look at them with a little bit tentativeness, not to jump to a conclusion, ये बुरा है, वो अच्चा है, ये चाहिए, वो नहीं चाहिए, जल्द बाजी से कोई नहीं करेंगे, करेंगे करना हो, तो सोच समझ कर, not because of some partiality, पक्षपात से नहीं, लेकिन, what we call, because of some functional correctness, कुछ काम ऐसा है, ये ऐसा जन नहीं कर पाएगा, अन्यता हम उसका आदर करते हैं, इस काम के लिए, इसमें कुशलता नहीं है, therefore, हम इनको नहीं ले सकते हैं, या इनको हम उस team में, उस work में, in group, in that group we cannot do, that's a different matter, वो तो करना ही पढ़ता है, Friends, I now come to my last slide, मैं ये करना चाहूंगा कि, वानेक उपनिशदों में, pedagogy, शिक्षा सास्त के बहुत सारे पहलों लिकाए गए, जो मंत्र मैंने इद उदाहरन किया, उसमें, रिशी उद्दालक, अपने पुत्र, श्वेतकेदू से कहता है, जाके एक बरगद के पेड का एक फल ले आओ, वो ले आता है, उसको तोड़ो, वो तोड़ता है, पिर अंदर बीज है, बीज को भी तोड़ो, क्या देखते हो, क्या देखते हो, अपने अपने हो, क्या एक बाद आओ, अच्ट्वा आओ, क्या एक बाद लेखते हो, प्रमचन, क्या एक बाद है इसे नही जोच नहीं, गुरुल में बहुत सारे काम होते थे, बहुत सारे आते आते येफैर्म आते पोसहरे अटी़ how to help you gotta in action students were observed вокруг in action and students observed teachers in action the way the teachers were doing they learn they pick the good things from the teachers in this way it can be seen that makes you know me शिक्षा, शिक्षा का प्रबंद, शिक्षा के परिप्रेप्ष में, नित्रत्र वगेरा में बहुत सारे सूत्र, बहुत सारे बीज, बहुत सारे कॉइंटर्स मिलते हैं हम उपनिश्दों के अध्येन से बहुत लाबानवित हो सकते हैं आप सब को मैं धन्यवाद देता हूँ और आप सब को अभिनंदन और शुब कामनाये परकट करता हूँ ओम नमो नारावाजनाये धन्यवाद हाँ स्वाम अच्यन्तम मार्मिकम मार्ग दर्शनम उपनिशत्सु प्रवंधिनं नेत्रित्तुंचा एतिविशयम अवलंभिया स्वामी वरियाई कृतम आसित तदर्थं वयं अस्मत विश्विद्याले पक्षता हूँ अस्मत केंद्र पक्षता, अस्मातम केंद्रस्य अज्यक्षा नाम पक्षता, भुया भुयाह धन्यवादम स्वामी चरना नाम बयम। परी त्रगाशया महां। अग्रे अपी स्वामी नाम मार्गदर्शनम अस्मातम समेशाम करदे फवतु इती प्राध्या महें।